Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार आकस्मिक फसल योजना के बारे में। दोस्तों, bihar krishi bhivag की तरफ से एक नई योजना लागू की गई है, बिहार आकस्मिक फसल योजना। इस योजना के अंतर्गत दोस्तों क्या लाभ होने वाला है, किस प्रकार से यह योजना निकाला गया है और किस प्रकार से जो किसानों को इसमें लाभ होगा, आज के इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि यह योजना सिर्फ बाढ़ प्रभावित जिलों में लागू की गई है, जिसमें कि सत्रह जिले के नाम जो है इसमें जोड़ा गया है। तो उन जिलों का नाम भी बताएंगे कि कौन कौन से जिले में जो यह लागू किया गया है और किस प्रकार से जो है यह योजना चलाया जाएगा, किस प्रकार से जो है इसमें काम किया जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो। दोस्तों, bihar krishi bhivag की तरफ से बिहार आकस्मिक फसल योजना के अंतर्गत जो है वैसे किसान जिनके के जिले में जो है बाढ़ आया हुआ था और बाढ़ के कारण उनका जो है फसल क्षति हो गया था, तो ऐसे में उनको जो अनुदान राशि दिया गया था, साथ में बीज मुफ्त दिया गया था और भी कई सारी जो है यहाँ पे लाभ उनको दिया गया था। तो ऐसे में इन लाभ में जो है शिकायत देखने को मिल रही थी। अब पूरा डिटेल में हम बताते हैं कि किस प्रकार से जो है यह योजना काम करने वाला है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है, यहाँ पे बताया बाढ़ प्रभावित जिलों में लाभार्थियों की होगी जांच। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जितने भी लाभार्थी हैं उनका जो है यहाँ पे जांच किया जाएगा जो कि बाढ़ प्रभावित जिले में होंगी। अब जांच किस प्रकार से होगा और किस प्रकार से जो है यहाँ पे किसानों को जांच करवाना है उसके बारे में हम आपको पूरा जानकारी देते हैं। तो यहाँ पे देख पाएंगे ये जो पेपर कटिंग है दोस्तों आज ही का हिंदुस्तान का है, पटना एडिशन का है, मैं ये भी आपका क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे बताया गया कि आकस्मिक फसल योजना, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आकस्मिक फसल योजना, यहाँ पे बताया गया राज्य में बाढ़ प्रभावित जिलों में कृषि विभाग आकस्मिक फसल योजना के तहत लाभार्थ किसानों की जांच कराएगी। यानी कि जिनको लाभ मिला है, जैसे बीज का लाभ मिल गया या फिर जो उनको कृषि इनपुट का लाभ मिला या फिर अन्य कोई जो है कृषि से रिलेटेड लाभ मिला है और उनको लाभ नहीं पहुंचा है, तो उन सभी का जो है यहाँ पे जांच किया जाएगा या फिर जो लाभ लिए हैं उनका भी यहाँ पे जांच किया जाएगा। अब किस प्रकार से जांच किया जाएगा, किन किसानों को बीज मिला और किसको नहीं मिला, इसका धरातलीय जांच होगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पे ग्राउंड लेवल की जांच की जाएगी, सभी जिले सभी पंचायत में जा जाकर जो है यहाँ पे जांच किया जाएगा सभी गाँव में कि आपको यहाँ पे बीज मिला या नहीं मिला, बीज के लिए पैसा लिया गया या नहीं लिया गया, आपको कृषि इनपुट का पैसा मिला या नहीं मिला गया। इसके लिए जो है एक नया टीम बनाया गया है जो कि यहाँ पे वो अधिकारी जाकर सभी जिलों में जितना जिले हैं उनके सभी पंचायत के सभी गांव में जा जाकर जो है यहाँ पे जांच करेंगे। अब जांच किस प्रकार से होने वाली है उसको मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो टीम गठित की गई है दोस्तों वो सभी जिले के जो है जितने भी पंचायत हैं उन, उन गाँव में जाएंगे। उन गाँव में जाकर सौ सौ किसान जिनको कि यहाँ पे लाभ मिला है या फिर नहीं मिला है, जो किसान है उन्होंने आवेदन किया था उनको लाभ नहीं मिला है, तो ऐसे में उन सौ किसानों से जो है यहाँ पे पूछताछ की जाएगी। प्रत्येक जो है यहाँ पे पंचायत में सौ किसान को चुना जाएगा और सौ किसान से जो है यहाँ पे पूछताछ की जाएगी। अब ये सौ किसान को किस प्रकार से चुना जाएगा दोस्तों, जिन्होंने यहाँ पे लाभ लिया है, जिनका भी लिस्ट में नाम है, उन किसानों से यहाँ पे जो है पूछताछ की जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बताया गया कि राज्य में लगभग सत्रह जिलों में इस वर्ष बाढ़ का प्रभाव पड़ा है। इन जिलों में किसानों की फसल खेत में चौपट हो गई, पानी अधिक दिन तक टिका रहने के कारण धान की फसल भी नहीं बची। लिहाजा सरकार ने किसानों को मुआवजा तो दिया ही, अलग से बीज और दूसरे इनपुट की व्यवस्था कर, कर किसानों को नए सिरे से फसल लगाने के लिए प्रेरित किया। 10 अक्टूबर तक सभी किसानों को बीज देने का लक्ष्य तय किया गया था, लेकिन अब विभाग को शिकायत मिल रही है कि किसानों को बीज बांटे नहीं, बांटे ही नहीं, अधिकारी ने फर्जीवाड़ा कर बीज के लिए दी गई राशि हड़प ली। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो बीज के लिए राशि दिया गया था, कृषि इनपुट के लिए राशि दिया गया था, वो सभी पैसा जो है यहाँ पे जो है शिकायत मिल रही थी किसानों के द्वारा कि वो सभी पैसा जो है यहाँ पे जो अधिकारी हैं उनके द्वारा हड़प लिया गया। हमें जो बीज दिया गया है उस बीज के बदले भी हमसे पैसा लिया गया। लेकिन आपको बता दें दोस्तों, अगर आपका जो सत्रह जिला यानी कि जो बाढ़ प्रभावित जिले थे उन जिले में नाम है और आपके जिले में जो बीज मुफ्त में नहीं दिया गया, आपको पैसा लिया गया, तो अभी भी आप जो यहाँ पे शिकायत कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें आपको नुकसान किसी भी प्रकार का नहीं होने वाला है, यानी यहाँ पे किसानों को डरने की कोई भी जरूरत नहीं है कि हमें जो है यहाँ पे हमारा जांच होगा तो हमें कुछ प्रॉब्लम होगी। दोस्तों यहाँ पे जांच जो किया जाएगा जा रहा है, मेन यहाँ पे जो जांच है वो अधिकारियों का जांच किया जा रहा है। यानी कि जैसे कहा कि आपका agriculture कोऑर्डिनेटर हो गए, आपका जो जिला कृषि जो है पदाधिकारी हो गए, उन सभी का जांच करने के लिए ये टीम बनाया गया है। और आप सौ लोगों को चुना जाएगा प्रत्येक जिले से जिनको कि लाभ मिला है, तो सौ लोगों को चुना जाएगा कि इन लोगों से पूछताछ होगी। अगर इनमें से कुछ गड़बड़ी निकलता है, जैसे कि यहाँ पे बताते हैं कि बीज के बदले हमने जो है पैसा दिया था, या फिर जो है हमें बीज मिला ही नहीं, हमारे बीज पे हमारे नाम पे जो बीज यहाँ पे निकाल दिया गया लेकिन हमें जो बीज मिला ही नहीं, हमें जो है कृषि इनपुट का पैसा नहीं मिला, तो इन सभी सवालों का जो है जवाब अगर वो लोग देते हैं तो वहाँ के जो कृषि पदाधिकारी हैं उन पे जो है यहाँ पे कार्रवाई की जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे जो सूची बनाई जाएगी वो किस प्रकार से बनाई जाएगी उसके बारे में जानकारी दिया गया है। अधिकारियों को किसान की सूची दी गई है। जांच के लिए जिलों में जिले में गए अधिकारी को लाभावुक किसान की सूची के साथ उन मोबाइल नंबर भी दिए गए हैं। वह किसानों से इसकी पड़ताल करेंगे कि उन्हें बीज मिला या नहीं मिला, या भी पूछेंगे कि बीज के लिए किसी प्रकार का पैसा तो नहीं दिया गया। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है लिस्ट बना बनाकर सभी जिलों के जो है अधिकारियों को दे दिया गया है। अधिकारी को, जिले के अधिकारी को नहीं, यहाँ पे जो जांच अधिकारी है उनको जो है दे दिया गया है। और वहाँ पे जो है आप लोगों से कॉन्टेक्ट किया जाएगा, यानी कि किसानों से के नंबर पे जो है कॉल किया जाएगा और उनको जो है बुलाया जाएगा और उनसे जो है पूछताछ की जाएगी। अब ये जो बिहार आकस्मिक फसल योजना है दोस्तों, इसमें लगभग जो है सत्रह जिले के नाम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाढ़ प्रभावित जिले जहाँ बीज बांटे गए, यहाँ पे दरभंगा, मधुबनी, सिवान, गोपालगंज, पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, मधेपुरा, शिवहर, वैशाली, अररिया, खगड़िया, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, सारण, कटिहार। अगर आप इनमें से किसी भी ज़िले से आते हैं दोस्तों और आपको बीज नहीं दिया गया है या फिर बीज के लिए पैसा लिया गया है तो आप जो है यहाँ पे शिकायत कर सकते हैं और यहाँ पे जो है आपके गांव में भी यहाँ पे जांच किया जाएगा और आपके ज़िले में भी जांच किया जाएगा। अगर आपको किसी भी प्रकार का लाभ नहीं मिला है तो और आपके ज़िले में जो है यहाँ पे बाढ़ आया है तो। I hope दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि ये जो नया योजना चलाया गया बिहार आकस्मिक फसल योजना, ये क्या है, किस प्रकार से जो है यहाँ पे जांच होने वाला है और किस प्रकार से इस योजना में काम किया जाने वाला है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।